खुद को डाउन करते रहते हैं, सेल्फ साबोटाज करते हैं, अपने आप पे कॉन्फिडेंस ही नहीं है, है ना, उस वजह से भी प्रोक्रेस्टिनेट होता है काम। वो चार घंटे क्या करेंगे, वो चार घंटे टाइम पास में निकल भी जाएंगे, फिर छः बजे लेगा यार साढ़े छः से पढ़ते हैं, ये होल नंबर के चक्कर में आगे बढ़ते रहते हैं। पौने सात बज रहा है ना, नहीं नहीं पंद्रह मिनट बाद सात बजे से पढ़ेंगे। Hello students and welcome to the Adda 24/7 platform. My name is Marut Sharma, I am your quantitative aptitude and logical reasoning faculty. और आज बड़ी ही इंटरेस्टिंग बात करने के लिए मैं आपके साथ यहाँ पे रूबरू हो रहा हूँ, फेस टू फेस आ रहा हूँ। वो इंटरेस्टिंग बात क्या है कि ना सिर्फ हम स्टूडेंट्स का ही बल्कि ओवरऑल जितनी भी वर्किंग या नॉन वर्किंग कम्युनिटी है, जो इंसान है, जो ह्यूमंस हैं, उन सब का बहुत बड़ा पेन पॉइंट है, बहुत बड़ा एक दुखती रग है, तकलीफ है, परेशानी है, जिसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, प्रोक्रेस्टिनेशन। प्रोक्रेस्टिनेशन का मतलब क्या होता है? सिंपल सरल भाषा में इसका मतलब होता है काम को टालना, और तब तक टालते रहना जब तक वो इतना अलार्मिंग ना हो जाए, इतना स्ट्रेसफुल ना हो जाए कि आप फिर मजबूरी में उस काम को या तो ख़त्म करो जल्दी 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 और हाफ हार्टेड मतलब एकदम आधा अधूरा टाइप आधे मन से, या फिर आपको मजबूरी में वो छोड़ना ही पड़ जाए कि आप तो नहीं ही हो पाएगा। ठीक है, और इस वजह से इंसान के कई काम डिले होते हैं, टाइम पे नहीं जाते हैं, डेडलाइंस मैच नहीं हो पाती हैं, टारगेट कंप्लीट नहीं हो पाता है, syllabus पूरा नहीं हो पाता है, एग्जाम में काम नहीं हो पाता है। तो इस चीज़, ये चीज़ एक सबका प्रॉब्लम है, सबका ही दिक्कत है, सबका इशू है, खासकर मेरे बच्चों का इशू है, मुझे पता है। और मैंने कई सेशंस में आपसे पूछा है इसके बारे में कि अगर चाहते हो इसका सेशन तो बताओ। अब आपने इतना प्यार से बोला कि सर प्लीज़ ले आओ, ज़रूर ले आओ, तो ले आया। ठीक है, आज के सेशन में हम ना सिर्फ ये बात करेंगे कि प्रोक्रेस्टिनेशन क्या है और क्यों आता है बच्चों में, बल्कि इससे लड़ा कैसे जाए, इससे बाहर कैसे आया जाए, उस पर भी गौर करेंगे। ठीक है, तो शुरू कर देते हैं आज का session, procrastination the biggest enemy of student. अब पहले तो समझते हैं कि प्रोक्रेस्टिनेशन होती क्या चीज है, ये किस बला का नाम है। ठीक है, तो आपको मतलब तो मैंने बता दिया, समझा दिया आपको कि भाई प्रोक्रेस्टिनेशन क्या है, किसी चीज को तब तक टालना जब तक वो एक अलार्मिंग स्टेट तक ना पहुंच जाए। ठीक है, तो वही मैंने पहले इसमें अंग्रेजी में आपके लिए लिख दिया है, the concept of delaying a task till the deadline और इवन आफ्टर it. Deadline तक डिले करते रहना या उसके बाद भी अरे छोड़ो बाद में देते, कोई बात नहीं, जब तक एक अलार्मिंग स्टेट ना आ जाए। ठीक है, और लिस्ट पे लिस्ट पेंडिंग काम की लिस्ट पे लिस्ट बढ़ती चली जाती है, अरे कल करेंगे, अरे कल करेंगे, अरे बाद में करेंगे, अरे अभी नहीं शाम को करेंगे। ये जो एटीट्यूड है, इस वजह से काफी काम अधूरे रह जाते हैं, और फिर इतने सारे अधूरे काम जब सिर पे पेंडिंग बन जाते हैं ना, तो वो प्रेशर पैदा करता है, वो स्ट्रेस पैदा करता है। अब बच्चे बोलते हैं ना सर बहुत स्ट्रेस्ड है, सर बहुत टेंशन हो रहा है, सर नहीं समझ में आ रहा है, और उसका आधा कारण तो यही होता है। ठीक है, अब कुछ लिस्ट करते हैं पॉइंट्स जो आपको बताएंगे कि प्रोक्रेस्टिनेशन है क्या।
जैसा मैंने बताया बिगेस्ट एनिमी ऑफ स्टूडेंट्स, और मैं यहाँ पे कहूंगा not only students but every human being, ये सबका दुश्मन है। और बेटा कई बच्चे बोलते हैं सर ये मुझे क्यों होता है, ये प्रोक्रेस्टिनेशन मेरे साथ ही क्यों होता है, क्या ये कोई बीमारी है, क्या ये मेरी पर्सनैलिटी में कोई प्रॉब्लम है? नहीं, ये सबके साथ होता है। लाइफ के किसी मोमेंट पे मेरे साथ भी हुआ है और आगे भी हो सकता है, ठीक है। तो उसको कैसे चैलेंज करना है, उसको कैसे ओवरकम करना है, उसी के बारे में आज हम बात करेंगे, ठीक है। तो ये मैंने आपको ऑलरेडी बोल दिया। देखो भाई, ये पॉइंट आ रहे हैं उससे पहले ही मैं आपको बता दे रहा हूं कि ये बीमारी नहीं है, ये कोई पर्सनैलिटी का फ्लॉ नहीं है, ये सबके साथ होता है बेटा। एंड ये क्यों होता है? कई बार तो ये इसलिए होता है कि इंसान जो है वो बहुत परफेक्शन परफेक्शनिस्ट हो जाता है, है ना। वो परफेक्शनिस्ट बनने की वजह से क्या होता है कि जब तक काम वो परफेक्टली डेडिकेटेडली नहीं कर सकता तब तक वो काम उठाएगा ही नहीं। अभी भाई किसी ने आपको काम दे दिया कि एक काम करो बेटा, कोडिंग डिकोडिंग का ये कौन ये दो सौ क्वेश्चंस हैं, ये चार दिन में लगा लो। तो भाई कितने हुए? पचास क्वेश्चन पर डे के हिसाब से चार दिन में आप आराम से कर सकते हो। कोई बहुत बड़ा टारगेट नहीं था ये। एक दिन में कोडिंग डिकोडिंग के सिर्फ पचास क्वेश्चन लगाने को किसी ने आपको दिए, दो चार दिन में आपको दो सौ क्वेश्चन करने। आपको क्या लगेगा सबसे पहले, यार अभी ना आज मुझे क्वांट भी पढ़नी है, मुझे लॉजिकल, मुझे कुछ और भी पढ़ना है, ठीक है, मुझे इंग्लिश भी रिवाइज करनी है, तो इतना टाइम मेरे पास है नहीं, कल देखेंगे। क्यों? क्योंकि आपको परफेक्शन से करना है। अरे कल आ गया, अरे यार ये वाला काम रह गया, मैं भूल गया, परसों देखेंगे। अब दो दिन पड़े ना, सौ सौ क्वेश्चन दोनों दिन कर लेंगे। तीसरा दिन आ गया, तीसरा दिन सुबह सुबह आपको धुक धुक होने लगेगा कि यार सौ क्वेश्चन आज करना ही है, कोई भी हालत में करना ही है। लेके बैठोगे, पाँच दस क्वेश्चन करोगे, छोड़ दोगे, फिर कुछ और किसी और डिस्ट्रैक्शन, अरे इंस्टाग्राम रील्स, वाह वाह वाह, बिजी हो जाओगे। अब आखिरी दिन 200 क्वेश्चंस का प्रेशर, 190 क्वेश्चंस का प्रेशर आपके सिर में पड़ रहा होगा, और आप या तो उसको धड़ल्ले से आधे अधूरे गलत लगा के खत्म करोगे, या फिर उसको बोलोगे यार नहीं हो रहा है, मैं मना कर दूंगा सर से कि मुझसे नहीं हो पाया, ठीक है। तो एक तो परफेक्शन के कारण ही उजागर होता है बहुत लोगों के साथ। कई लोगों के साथ इसलिए हो जाता है कि उनको जो सामने काम दिया जाता है, भाई ये तो एक कैटेगरी का इंसान हो गया, दूसरी कैटेगरी के इंसान है जो ये बोलता है दो सौ क्वेश्चन, दो सौ क्वेश्चन कौन करेगा यार, इतना थोड़ी करना होता है, कोडिंग डिकोडिंग ये तो है, अब बाद में देखेंगे, अभी नहीं हो पाएगा। तो जो काम को बहुत बड़े नजरिए से देखने लगते हैं, जिनको काम एकदम अनअचीवेबल लगता है यार दो सौ क्वेश्चन करना तो नामुमकिन है, ये तो नहीं हो पाएगा अभी, ये लोग भी प्रोक्रेस्टिनेशन करने लगते हैं, अरे बाद में देखेंगे, अभी नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो तीसरी तीसरा कारण क्या है भाई, अंदर से ही डिमोटिवेटेड है। ये दो सौ क्वेश्चन, अरे यार अभी मन नहीं है यार, पता नहीं मुझे कुछ हो रहा है, मेरा ना मन नहीं लग रहा है, प्रॉब्लम है, मैं डिमोटिवेटेड हूँ, मैं बुरा फील कर रहा हूँ, मैं बहुत नेगेटिव हूँ, मुझसे हो भी पाएगा कि नहीं पता नहीं, खुद को डाउन करते रहते हैं, सेल्फ साबोटाज करते हैं, अपने आप पे कॉन्फिडेंस ही नहीं है, है ना, उस वजह से भी प्रोक्रेस्टिनेट होता है काम। तो अक्सर ये तीन मेजर कारण देखे गए हैं प्रोक्रेस्टिनेशन। अब इससे क्या होता है, ऐसे लोग अक्सर क्या होते हैं, फोन नोटिफिकेशन से इजीली डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। जो लोग प्रोक्रेस्टिनेशन से इस समय आप जूझ रहे होते हो तो फोन नोटिफिकेशन से इजीली डिस्ट्रैक्ट हो जाओगे। अभी आप गह-, गहनता से, गंभीरता से कुछ सोच रहे हो, अचानक से कोई नोटिफिकेशन आया, अरे भाई ये क्रिकेट की कोई वीडियो आ गई है, अरे भाई फुटबॉल की कोई वीडियो आ गई, अरे कोई अवार्ड शो आ गया, अरे कोई बॉलीवुड का गाना रिलीज हो गया, अरे किसी नई फिल्म का ट्रेलर आ गया, ओ हो हो सब छोड़ो, अरे भाड़ में गया, लाओ इसको देख लेते हैं। फिर बस एक ट्रक ट्रक ट्रक। और आजकल आप देखते हो ना, घड़ी में टाइम ऐसे नहीं चलता है, टाइम ऐसे बीतता है। टाइम ऐसे नहीं चल रहा है बेटा, ऐसे चल रहा है, ऐसे निकल रहा है टाइम। और आपका अटेंशन स्पैन कम होता जा रहा है, क्योंकि एक सेकंड, दो सेकंड, पाँच सेकंड, एक मिनट से कम की वीडियो आप बर्दाश्त करते हो। लंबी, अभी ये भी पता नहीं ये वीडियो लंबी हो जाएगी तो आप देखोगे कि नहीं देखोगे, मुझे तो ये भी नहीं पता है। Despite this being useful for you, you will not watch it because attention span ही खत्म होता जा रहा है। इसके अलावा ऑड टाइम्स पे भूख लगना, अब ये ऑड टाइम्स पे भूख लगना कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो बच्चों को ये लग रहा है ना सर रात को तीन बजे उठ के मैगी खाने का मन करता है, वो अलग चीज है, उस पर बाद में बात करेंगे। ये वो बात नहीं है, ये वो बात है कि जब काम का समय आता है कि यार आज मैं चार बजे से पढ़ने बैठूंगा, चार बजे पढ़ने बैठे, यार थोड़ी भूख लग रही है, काम करता हूँ, थोड़ा सा पहले खाना निपटा लेता हूँ फिर पढ़ेंगे। तो ये जो चीज़ है ना, टेढ़े मेढ़े टाइम पे आपको भूख लगने लगती है, खासकर तब जब आप काम करने बैठते हो। तो ये आपके दिमाग का तरीका है आपको पुश करवाने का, काम करने से दूर हटाने का, ठीक है। तो ये एक प्रॉब्लम है। पोस्टपोनिंग स्टडिंग और any other relevant task continuously, अरे कल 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 कल, जब तक डेडलाइन बहुत सीवियरली पास नहीं आ जाती, ठीक है। ये एक बहुत बड़ा सूत्र है, बहुत अच्छा फॉर्मूला है, ध्यान से समझो मैंने अभी तक क्या समझा है आपको। प्रोक्रेस्टिनेशन का मतलब क्या है बेटा, ये दो चीजों का कॉम्बिनेशन है, फियर और कंफर्ट। एक तरफ डर कि यार काम बहुत बड़ा है, पता नहीं हो पाएगा कि नहीं, कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है अंदर से। दूसरी तरफ अबे हटाओ कल करेंगे यार। तो इन दो चीजों का जो, ये जो कंफर्ट और फियर का जो कॉम्बिनेशन है ना, यही है प्रोक्रेस्टिनेशन। और इसी से जूझना आपको आना चाहिए। जो लोग प्रोक्रेस्टिनेशन अक्सर करते हैं उनके लिए अभी जो मैं स्टेटमेंट्स दिखाने वाला हूँ वो बहुत कॉमन स्टेटमेंट्स है, वो हमेशा इन स्टेटमेंट्स को बोलते हैं। देख लो बेटा, देख लो मेरे बच्चों ये statements, I will start tomorrow. बोलते हो कि नहीं बोलते हो? कमेंट बॉक्स में वीडियो खत्म होने के बाद लिख के बताना, आई विल स्टार्ट टुमारो। कई बार बोलते हैं बच्चे टुमारो, डे आफ्टर, या फिर अगर फ्राइडे वाइडे आ गया है, अरे मंडे से शुरू करेंगे, ठीक है। मतलब वीकेंड को तो गिनना ही नहीं है, टाइम ही नहीं है वो। और वीकेंड में करेंगे क्या भाई, कुछ मूवी देख लेंगे, कोई वेब सीरीज देख लेंगे, बस यही करते रहेंगे। वो भी करो, जरूरी है जिंदगी के लिए, बट बैलेंस बना के चलो, ठीक है। या फिर कई बच्चे क्या ना टाइम स्पेसिफिक होते हैं, मतलब दोपहर के दो बज रहे हैं, अभी आपके पास खाली है टाइम, नहीं शाम को छह बजे से पढ़ने बैठूंगा। वो चार घंटे क्या करेंगे, वो चार घंटे टाइम पास में निकल भी जाएंगे, फिर छह बजे लेगा यार साढ़े छह से पढ़ते हैं। ये होल नंबर के चक्कर में आगे बढ़ते रहते हैं। पौने सात बज रहा है ना, नहीं नहीं पंद्रह मिनट बाद सात बजे से पढ़ेंगे। ये भी प्रोक्रेस्टिनेशन एक तरीके का, ठीक है। दूसरा, let's wait for five more minutes, यही वाली कहानी बता रहा था मैं। Next, let me do this after a quick nap. पढ़ने बैठे, किताब खोलिए, दो क्वेश्चन किए, यार थोड़ी नींद सी आ रही है, पहले नींद ले लेते हैं बाद में करेंगे। बेटा यही करते रह जाओगे, फिर नींद ही लेते रहोगे।
यही जो अभी मैंने अभी हंगरी वाली बात की थी, I need to attend hunger first, let me get up and grab a snack. पढ़ने बैठे हो तुरंत भूख लग गई, तो पहले ही सब निपटा के बैठा करो भाई, ठीक है। I am not feeling motivated now. और ये सबसे इंपॉर्टेंट है बच्चा, ये सबसे बड़ी गलत फहमी है बच्चों के मन में। I still have a lot of time to the deadline. कोई काम करने के लिए अगर आपको किसी ने एक महीना दिया है कि एक महीने के एंड पे मुझे काम चाहिए, आप जब आज के दिन में आपका क्या टास्क होगा, आज के दिन आप फुल मौज मारोगे, अरे तो एक महीने बाद देना है ना, आज थोड़ी करना है कुछ भी, रिलैक्स। अब ये रिलैक्स मोड में आपने शुरुआत कर दी है, अगले दस दिन तो आपके इस रिलैक्स में ही निकल जाएंगे, ठीक है। फिर अगले दस दिन आप थोड़ा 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 काम करोगे, जैसा तैसा टुकड़े टुकड़े में, उसमें भी एक आध दिन बीच में स्किप कर लोगे। लास्ट के दस दिन आपको रियलाइज होगा कि बहुत ज्यादा काम है, पर उसको भी धीरे धीरे जैसे तैसे निपटाओगे। लास्ट के दो दिन में आपको असर समझ में आएगा कि आप एक महीने का काम दो दिन में कैसे करेंगे। तो ये प्रॉब्लम है, ठीक है। अब इसका सोल्यूशन देखते हैं, क्या है सोल्यूशन। देखो यहाँ पे फोटो में भी, इमेज में भी लिख रखा है, break down your goals into small steps. बेटा ये देख रहे हो, ये चढ़ना मुश्किल लगता है तो ये चढ़ेगा ही नहीं, कोशिश ही नहीं करेगा। इसको लगेगा भाई छोटे छोटे टुकड़ों में धीरे धीरे चढ़ूंगा तो ये गोल तक जल्दी पहुंचेगा, ठीक है। ये देखो फोन साइड में रख दिया है, तो फोटो भी चुन चुन के लाया हूं मैं इसमें। Don't look at the complete task as a whole. Procrastination के बारे में कोई भी mental expert, mental health expert आपसे बात करेगा, किसी से भी, एक प्रिस्क्राइब डॉक्टर से भी अगर आप बात करोगे ना, साइकाइट्रिस्ट से, उसको पूछोगे सर प्रोक्रेस्टिनेशन को डील करने का सबसे पहला तरीका क्या है, वो आपसे यही बोलेगा। वो बोलेगा बेटा एक टास्क को बहुत बड़े कॉन्सेप्ट और बहुत बड़े टास्क की तरह मत देखो, बहुत बड़े काम की तरह मत देखो, उसको छोटे छोटे गोल्स में तोड़ो। इतना बड़ा syllabus भाई, जीके जीएस इतनी खत्म ही नहीं होने वाली, कैसे पढ़ेंगे? ऐसे देखोगे तो कभी नहीं पढ़ पाओगे। आज मुझे सिर्फ इतना पार्ट पढ़ना है, आज मुझे सिर्फ मॉडर्न इंडिया करना है, आज मुझे सिर्फ एंशिएंट इंडिया करना है, आज मुझे सिर्फ मिडिवल पे फोकस करना है, आज मिडिवल में सिर्फ इस एरा पे फोकस करना है। ऐसे ब्रेक करो। हमें मैं जीके जीएस की बात इसलिए कर रहा हूं कि <laughs> एक एग्जांपल दे रहा हूं आपको, ठीक है। तो टास्क को छोटे टुकड़ों में तोड़ो, और सिर्फ तोड़ना नहीं है, उनको छोटे गोल्स में कन्वर्ट करो, और हर गोल के अचीव करने पर अपने आप को कुछ रिवॉर्ड दो, कुछ भी जो तुम्हें अच्छा लगता है। उस रिवॉर्ड सिस्टम से आप और मोटिवेट हो गए आगे जाने के लिए, ठीक है। Next, limit distractions to a certain time. मैं अब देखो, मैं बार बार बोल रहा हूं, मैं ये नहीं कह सकता आपसे कि इंस्टाग्राम बंद कर दो, फेसबुक बंद कर दो, व्हाट्सएप बंद कर दो। बंद तो होगा ही नहीं, क्योंकि वो नेसेसिटी बन चुका है आज की तारीख में। कनेक्टेड रहना, मैं भी तो आपसे कनेक्टेड ही हूं ना, किसी डिजिटल प्लेटफॉर्म पर ही हूं। कनेक्टेड रहना आजकल नेसेसिटी है, बट उस नेसेसिटी को आदत में मत बनने दो। उस नेसेसिटी को आप मतलब you know don't make it into a habit which is problematic for you, ठीक है। लत में मत कन्वर्ट होने दो उसे, है ना। तो क्या करोगे आप, उसको सर्टेन टाइम में लिमिट कर दो कि भाई आज जो है, इसीलिए बोलता हूँ टाइम टेबल बनाओ। तो आप बोले आज इतना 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 पढ़ूंगा, शाम में दो घंटा या एक घंटा इंस्टाग्राम चलाऊं, उस टाइम मेरे को कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, मैं अपना पढ़ चुका हूं, अब मैं फ्री हूं इंस्टाग्राम चलाने के लिए, ठीक है ना। ऐसे काम करो। साथ साथ फिजिकल एक्टिविटीज भी डालो अपनी लाइफ में। अगर सेडेंटरी रहोगे, सारा टाइम बैठे रहोगे, तो भी आपका मन करेगा अरे छोड़ो बैठे ही हैं तो बैठे रहो। आपकी बॉडी भी इनर्शिया फॉलो करती है बेटा। आप अभी भूल गए होगे, नाइन्थ स्टैंडर्ड फिजिक्स का कॉन्सेप्ट है, first law of motion, inertia. आप बैठे हो ना तो बैठे ही रहने का मन करेगा।
जब तक कोई पुश देके हिलाएगा नहीं, उठाएगा नहीं, तो उठोगे नहीं आप। और वो पुश यहां पे कौन देगा? आप खुद दोगे, ठीक है। तीसरा पॉइंट देखो, ये देखो, अरे मेरे को पता है ना, मैंने ही बनाया तो मुझे मालूम है अगला पॉइंट क्या है। Push yourself and take action without waiting for motivation. आज मैं दे रहा हूं आपको मोटिवेशन, कल कोई और दे देगा। आप यूट्यूब वीडियो खोलोगे, हजारों लोग बैठे हैं वहां पे मोटिवेशन देने के लिए, बट उससे क्या होगा, कितनी देर टिकता है मोटिवेशन? मोटिवेशन जो है वो ऐसे काम करता है, ऐसे आएगा, एकदम से मोटिवेट हुआ, ग्राफ ऊपर बढ़ा और एकदम से नीचे गिरा और फिर वापस नॉर्मल हो गया। लेकिन अगर आप हार्ड वर्क करोगे, जबरदस्ती करोगे, मेहनत करोगे अपने साथ, तो धीरे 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 ग्राफ बढ़ेगा और आप एक पीक पे पहुंच पाओगे, ठीक है। तो मोटिवेशन का वेट मत करो, मोटिवेटेड कम कम लग रहा है तो खुद से अंदर से पॉजिटिविटी लाओ, right. That is the most important. Resilience एक की है। रेजिलियंस मतलब बार बार फेल भी हो सकते हो, बार बार फेल हो गए, बार बार उठो, आगे बढ़ो। इंग्लिश में कहावत है, if you fall down get up, dust your knees and start moving. मतलब अगर गिर रहे हो, बाउंस बैक और आगे चलना शुरू कर दो, तभी आप आगे बढ़ोगे। इसी को रेजिलियंस बोलते हैं बच्चा। और पॉजिटिव सेल्फ टॉक, ये मैं अपनी क्लासेस में नॉर्मली भी आपको बोलता हूं। आप जिस एज ग्रुप में हो ना, ये एज ग्रुप अक्सर अपने आप को बहुत नीचा दिखा देती है, अपने आप को डाउन करती है। कोई गलती होती है तो ऐसा लगता है कि यार हमने तो पाप कर दिया, हमने तो गुनाह कर दिया। ऐसे नहीं करना है, अपने आप के साथ पॉजिटिव सेंस में, पॉजिटिव टोन में बात करो, ठीक है, कि कोई बात नहीं यार, हो जाता है। अपने आप को माफ करो, be positive with yourself, be nurturing towards yourself, love yourself. That is how you will be able to overcome all these problems all together, ठीक है। Don't put yourself down constantly. अब और भी सोल्यूशंस है, क्या क्या है? टास्क को खत्म करने को गोल मत बनाओ। कई बच्चे क्या करते हैं, टास्क मिल गया, अरे भाई ये syllabus है, ये जब तक खत्म नहीं होगा तब तक मुझे चैन नहीं मिलेगा। तो जब आप जब खत्म करने पे फोकस करोगे ना, तो जब तक खत्म नहीं होगा तब तक आप आप एजिटेटेड ही रहोगे, आप परेशान ही रहोगे, स्ट्रेस आता रहेगा। आप जो है टास्क को शुरू करने पे फोकस डालो कि भाई ये टास्क मुझे शुरू करना है, एक बार शुरू कर दूंगा खत्म अपने आप हो जाएगा। तो रोज जो है ना शुरू करना ही तो प्रॉब्लम है। प्रोक्रेस्टिनेशन स्टार्ट ही कहां से होता है कि शुरू ही करने में दिक्कत हो जाती है। टास्क कितना बड़ा लगता है, हम बोलते हैं छोड़ो ना, शुरू ही नहीं करते हैं, बाद में देखेंगे, बाद में देखेंगे, पांच मिनट बाद देखेंगे, दस मिनट बाद देखेंगे, वो शुरू ही नहीं होता है। आप कोशिश करो, अपने आप के साथ जिद करो, इस पॉइंट को आदत बना लो कि भाई एक टास्क उठाया, ठीक है, उस पर मैंने बस प्रॉमिस के पांच मिनट बस या दस मिनट, उससे ऊपर काम नहीं करूंगा। उस पर दस मिनट में अगर मजा आने लग गया तो कंटिन्यू करूंगा, नहीं तो नहीं करूंगा। 80 टू 90% टास्क जिसको आप फालतू में प्रोक्रेस्टिनेट कर रहे थे ना, वो आप करने लग जाओगे। बस एक बार उठ के मन बना के बैठो, टाइमर लगा लो दस मिनट का, दस मिनट उस टास्क को करो, करते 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 आप लाइन में आ जाओ और आपको लगा यार अच्छा हुआ मैंने कर लिया, अब कितना अच्छा लग रहा है, रिलीफ महसूस हो रहा है, ठीक है। वही अगला पॉइंट है कि आप चीजों को फोर्सफुली शुरू करना, स्टार्ट करना शुरू करो, स्टार्टिंग पे फोकस डालो और अच्छा लगने लगेगा, कंटिन्यू करो फिर, ठीक है।
ये जो थी वो बात मैं कह रहा था कि डेडलाइन तक की ड्यूरेशन इसलिए नहीं दी जाती आपको। भाई किसी ने अगर एक महीने का टाइम दिया है तो इसलिए नहीं दिया है कि भाई सारा काम एक साथ लास्ट में करके दे देना, मैं तेरे को एक महीना दे रहा हूँ खुला टाइम आराम से कर। नहीं, आपको डेडलाइन का मकसद ये है कि थोड़ा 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 रोज करना है ताकि इजीली अचीवेबल हो और आप पे ज्यादा प्रेशर ना आए। जैसे एग्जाम है, आप एग्जाम लिखते हो ना, एग्जाम में मान लो कोई, मैं ट्वेल्थ के एग्जाम की बात कर लेता हूँ कि तीन घंटे का पेपर आपका है, आपको एक सब्जेक्ट है, आपको पेपर लिखना है, तो तीन घंटे आपको दे रहा है कोई, तो क्या आप लास्ट के एक घंटे में ही पेपर लिखते हो? बाकी टाइम अरे कल करेंगे, अरे थोड़ी देर बात करेंगे, लास्ट के एक घंटे में करूंगा, अभी चिल कर लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। नहीं, आप फर्स्ट क्वेश्चन शुरू से लिखना शुरू करते हो। तो यही तो रियल लाइफ में भी करना है भाई, ऐसे ही पढ़ाई भी करनी है, ठीक है। यही पांच महीना के टाइम है आपके पास, जो इसको ग्रेजुअली ग्रेजुअली धीरे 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 थोड़ा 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 रोज आगे बढ़ना है और इसको खत्म करना है, ठीक है, तभी जाकर के मजा आएगा। अब सारा सेशन खत्म हो गया बेटा, बहुत देर आपने मेरे साथ सुना इसको and I am very happy with this. सारा सेशन खत्म हो गया है, अब मेरे साथ बोलोगे आप, ठीक है। ये वीडियो जो बच्चा मेरा, जो वकील मेरा देख रहा है, वो मेरे साथ बोलेगा एक एक स्टेटमेंट बेटा। मैं यहाँ पे जोर से पढ़ रहा हूं, आप भी बोलोगे मेरे साथ वो स्टेटमेंट। देखना आपको अंदर से एनर्जी महसूस होने लगेगी और आपका प्रोक्रेस्टिनेशन दूर होने लग जाएगा। सबसे पहली बात है, I am focused, I am focused, I am disciplined, ठीक है, I am consistent, I am productive, I am unstoppable and I am a goal getter. जब आप ये स्टेटमेंट्स अपने आप के साथ बोलोगे या फिर इसका पर्चा बना के कहीं दीवार में चिपकाओगे, मोटिवेटेड फील करते रहोगे, अंदर से आवाज आती रहेगी और आप ये चीज अचीव कर पाओगे। कुछ भी हो वो लाइफ में, आपको लगेगा कि सर ये तो पढ़ाई की बातें कर ली आपने, आपने तो syllabus बता दिया हमें, तो syllabus और पढ़ाई की बातें तो मैंने कर ही ली ना, लेकिन ये आपके घर वालों के भी काम आएगी ये वीडियो बेटा। आप उनको दिखाओ, वो भी बोलेंगे हाँ यार ये तो हमारे साथ भी होता है, राइट। तो ये वीडियो मैंने बनाई आपके लिए है, मेरे बच्चों के लिए बनाई है, पर ये वीडियो सभी इंसानों के लिए काम की है। तो इस वीडियो को फैलाओ बच्चा, इसको लाइक करो, इसको ऐसे ऐसे चैनल्स पे, अपने फैमिली ग्रुप के चैनल्स पे भी डाल दो कि कोई देखे तो बोले कि हाँ यार ये बात तो बहुत सही बता रहे हैं, ठीक है। और इस चैनल को सब्सक्राइब करो, अपना प्यार बरकरार रखो। विद that session को टर्मिनेट करते हैं। कुछ चीजें आपको और बता देता हूं, आप जानकारी ले लो। आप मेरे सेशंस को रेगुलर देख रहे हो तो आपको पता लग रहा होगा कि मैं कम्युनिटी की बात बार बार सेशन में करता हूं। तो अगर आप कम्युनिटी में जाना चाहते हो, आपको Adda247 का एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। उस पर कम्युनिटी सेक्शन में जब आप जाओगे, एक्सप्लोर ग्रुप के अंदर, एक्सप्लोर मोर के अंदर जाओगे, आपको मेरी कम्युनिटी दिख जाएगी, आप उससे फॉलो कर सकते हो। वहां पे सेशंस के PDFs, live interaction, two way communication, मतलब आप अपना डाउट्स भी वहां पे पूछ सकते हो एक ही जगह, अगर आप मुझसे जानना चाहते हो, कोई सोल्यूशन चाहते हो, तो ये सारी कुछ आपको एक ही चीज़ एक ही जगह मिल जाती है, राइट। तो उस कम्युनिटी को ज्वाइन करो, उसके पूरे बेनिफिट्स उठाओ। उसके अलावा एप्लीकेशन पे और बहुत चीज़ें हैं जो आपको यहाँ नजर आ रही होंगी, तो ऐप जरूर डाउनलोड करो बेटा, और इस सबका कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं है। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, इस क्यूआर कोड को स्कैन करो, टेलीग्राम का आपका चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लो। उसमें पीडीएफ मटीरियल तो आता ही है, पीडीएफ तो मैं आपको उस पर भी भेज ही रहा हूँ।
कम्युनिटी पे। बट उसके अलावा और भी बहुत अपडेट्स, इंपॉर्टेंट चीज़ें, नोटिफिकेशंस आपको आते रहेंगे, जिसके बारे में आपको जानकारी लेने के लिए कहीं और किसी वेबसाइट पे जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं इस नंबर पे, अगर आप एडमिशन से रिलेटेड कोई भी क्वेरी चाहते हैं या फिर कोई भी इंटरेस्ट रखते हैं तो आप इस नंबर पर डायल कर दीजिए, कोई एग्जीक्यूटिव आपसे कनेक्ट होकर आपकी हेल्प कर देगा। और thank you so much guys. और अगर आप पेड कोर्सेज में इंटरेस्टेड हैं, हमारे बैचेस चलते हैं, पेड बैचेस, जिसमें हम और डिटेल में ऐसे भी सेशंस लाते हैं, पढ़ाने के कॉन्सेप्ट वाइज ग्राउंड जीरो से तैयारी करवाते हैं, कुछ और इंटरेस्टिंग बातें बताते हैं। अगर आपको मज़ा आता है मेरे से पढ़ने में और अगर आप चाहते हो कि पेड कोर्स में मैं आऊँ आपको पढ़ाने, तो आपको जो भी पेड कोर्स लेना है उसमें कोड डालना है बेटा एम आर लाइव। जब आप एम आर लाइव कोड डालोगे तो आपके पास दो दो चीज़ें होंगी। एक तो आपका फायदा होगा, आपका फायदा क्या होगा, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। भाई जो भी जो भी कोर्स है, जब भी है, जब भी है, ऐसा नहीं है कि भाई ये डिस्काउंट आज ही है कल ही है, जब आपका मन करे आप कोर्स लोगे, सिर्फ इसलिए क्योंकि आप मेरे से पढ़ रहे हो, ये कोड डालोगे या किसी भी टीचर का कोड डालोगे, डिस्काउंट मिल जाएगा। लेकिन फिर मेरे कोड डालने का क्या फायदा है? दूसरी चीज ये है कि ये कोड डालने से आप मुझ तक ये मैसेज पहुंचाते हो कि सर हम आपसे पढ़ना चाहते हैं, तो फिर यहाँ पे मुझे जब मैसेज मिल जाता है तो एक बैच बन जाएगा, मेरे साथ बनेगा आप बच्चों के लिए, और हम मिल करके जो है इन एग्जाम्स की तैयारी करेंगे और इनको एस करेंगे। I hope ये सेशन आपको इंटरेस्टिंग लगा हो, I hope ये बात आप तक पहुंची हो, I hope this echoes with all of you across the globe who are preparing for any examination or who are preparing for the examination of life. With this note, I am Marut Sharma ending this session. I'll see you around. Bye-bye. Take care. Namaskar.